Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए paneer की भुर्जी ग्रेवी वाली बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर आ गई हूँ। आप देख सकते हैं मेरी paneer की भुर्जी कितनी डिलीशियस बनके रेडी हुई है। और इसमें मैं आपको कुछ सीक्रेट्स पॉइंट भी बताने वाली हूँ कि अगर आप paneer की भुर्जी बना रहे हैं तो आपको कैसे बनानी चाहिए। तो रेसिपी को पूरा वॉच करिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। और ऐसे ही नई नई रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर देना। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पैकेट वाला paneer लिया है, 200 ग्राम का ये paneer है। आप चाहें तो जो ओपन paneer मार्केट में मिलता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मैंने ग्रेट कर लिया है। मैं यहाँ पर Onion ले रही हूँ, Capsicum ले रही हूँ और मैंने यहाँ पर टू टमाटो की प्यूरी बना के रेडी कर लिया, आप देख सकते हैं। तो हम जल्दी से बनाना फटाफट से स्टार्ट करते हैं। इन्हीं सामान के साथ हम बहुत ही टेस्टी एक सब्ज़ी बना के रेडी करने वाले हैं। मैं यहाँ पर टू टेबल स्पून ऑफ घी ले रही हूँ, आप देख सकते हैं। इसको हम जल्दी से मेल्ट कर लेते हैं। मैं इसमें वन फोर टी स्पून ऑफ हींग ऐड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। टोटल ऑप्शनल है, हींग ज़रूर ऐड करना चाहिए वैसे हमें अपनी सब्जियों में। मैं हाफ टी स्पून यहाँ पर जीरा ले रही हूँ, आप देख सकते हैं मेरा जीरा अच्छे से भुन गया है। मैं यहाँ पर जो ले रही हूँ एक काली बड़ी इलायची ले रही हूँ। सिर्फ हम खड़े मसालों में और कुछ भी यहाँ पर ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ एक बड़ी इलायची यहाँ पर हम ऐड करेंगे। जब भी आप इलायची ऐड करें, बड़े वाली या छोटे वाली, उसको खोल के अगर ऐड करेंगे तो उसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। मैं यहाँ पर चॉप्ड Onion ले रही हूँ, मैंने बारीक बारीक Onion को चॉप्ड कर लिया है। अगर आप चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, आप खाली इसमें टमाटर और शिमला मिर्च डाल के भी बना सकते हैं। और अगर आप गार्लिक खाते हैं तो आप इसमें हाफ टी स्पून गार्लिक भी डाल सकते हैं, गार्लिक पेस्ट। मैंने यहाँ पर हाफ कप ऑफ Capsicum को चॉप्ड करके ऐड कर लिया है। इसको मैं लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लूँगी। मेरी जो टमाटर वो सॉरी मेरे जो शिमला मिर्च है और प्याज है वो अच्छे से भुन गई है। उसके बाद मैं यहाँ पर Tamato Puree ऐड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। अब हम कुछ घर के ही मसाले, जो हम नॉर्मल मसाले यूज़ करते हैं वही हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। हाफ टी स्पून यहाँ पर हल्दी पाउडर किया है, half teaspoon red chilli powder add किया है, वन टीस्पून मैं यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। और हाफ टी स्पून मैं यहाँ पर Salt ऐड कर रही हूँ। अभी हमने यहाँ पर Red chilli powder ऐड नहीं किया है, वो मैं अभी भूल गई हूँ, तो मैं अभी जल्दी से ऐड कर लेती हूँ। तो अब हम इसमें Red chilli powder ऐड करने वाले हैं, आप देख सकते हैं। हाफ टी स्पून मैं यहाँ पर Kashmiri red chilli powder add कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अभी मैं इसमें एक सीक्रेट चीज़ भी ऐड करने वाली हूँ, तो रेसिपी में बने रहें। और अगर आप यहाँ तक अपने रेसिपी देख लिए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप देख सकते हैं मेरी जो ग्रेवी है कितनी अच्छे से पक गई है। कभी भी आप कोई भी सब्ज़ी बनाए, ग्रेवी का एक बात का ध्यान रखें, ग्रेवी को आप जितने अच्छे से पकाएंगे उतनी ही सब्ज़ी का टेस्ट आपका अच्छा आएगा। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ घर की फ्रेश मलाई, टू टेबल स्पून मैंने यहाँ पर दूध की मलाई ली। बिल्कुल फ्रेश मलाई का यूज़ करें, कभी भी रखी मलाई का यूज़ हमें नहीं करना चाहिए अपनी सब्जियों में, नहीं तो टेस्ट चेंज हो जाता है हमारी सब्ज़ी का। तो मैं इसको अच्छे से फेंट लूँगी और इसको ऐड कर दूँगी।
देखिए, इससे सब्जी का जो टेस्ट है दो गुना टेस्ट आ जाएगा। सब्जी का जो टेस्ट है एकदम डिफरेंट टेस्ट आ जाएगा। मतलब एक paneer ki bhuji ten to fifteen minutes में बन के रेडी हो जाती है और बहुत ही डिलीशियस लगती है। मैंने यहाँ पर Grated Paneer ऐड कर दिया है, आप देख सकते हैं। और आप मेरे से क्या-क्या रेसिपी देखना चाहते हैं ये भी आप मुझे बता सकते हैं कमेंट डाउन करके। बस आप मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, प्यार करते रहें और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी Recipes लेकर आती रहूँगी। आप देख सकते हैं इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आप देख सकते हैं हमने अपनी जो ग्रेवी को बहुत अच्छे से पकाया था, इसलिए जो मेरी सब्जी है वो बिल्कुल कढ़ाई से हट रही है, बिल्कुल भी लग नहीं रही है। आप देख सकते हैं कढ़ाई से एकदम हट रही है, तेल मेरी सब्जी ने बिल्कुल अच्छे से छोड़ दिया है। तो यही एक पहचान होती है सब्जी कैसे आप अच्छी बना सकते हैं, कैसे उसमें टेस्ट बढ़ा सकते हैं। तो कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स है, बस उसका ध्यान रखिएगा, आपकी सब्जी बहुत अच्छी बन के रेडी हो जाएगी। मैं इसमें हाफ टी स्पून ऑफ kasuri methi मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है, क्रश करके हैंड से ऐड करनी है। देखिए बिल्कुल मेरी सब्जी ने तेल छोड़ दिया है, बहुत ही साइड्स में आपको दिखा रही हूँ कितना अच्छे से बन के रेडी हो गई है। देखिए तो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस हमारी सब्जी बन के रेडी हुई है, आप देख सकते हैं। मैं इसमें ऊपर से थोड़ी सी धनिया पत्ती ऐड कर दूँगी। और हाँ, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर दे हैं, कर सकते हैं, वहाँ पे मैं लाइव भी आती हूँ, उसकी आईडी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, नहीं तो आप नोट भी कर सकते हैं। आकांक्षा थ्री थ्री सेवन ज़ीरो मेरी इंस्टाग्राम की आईडी, आप मुझे जल्दी से जाके वहाँ पर भी फॉलो कर लें। आप देख सकते हैं मैंने इसको एक प्लेट में सर्व कर लिया। तो जल्दी से जाओ फ्रेंड्स, ट्राई करो और कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी कमेंट डाउन करके ज़रूर बताना। और आप मेरे से क्या रेसिपी देखना चाहते हैं ये भी आप मुझे कमेंट डाउन करके बता सकते हैं। ऑफकोर्स मैं आपके लिए वो रेसिपी जल्दी से जल्दी लाने की पूरी कोशिश करूँगी। तो बने रहे मेरे साथ, ऐसे ही मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you, thanks for watching.